नमस्कार मैं हूं भावना समाया और ये है मेरा इस हफ़ते का फिल्म रिव्यू जंगल पिच्चर्स प्रोड्यूस्ट और चाक्रॉसल डिरेक्टिड जंगली कहानी है राज नायर याने विद्यू जामवाल की जो शहर में जानवर के डॉक्टर है राज के पिता ओडिशा के एलफिंट सैंक्चुरी की देखभाल करते है और राज उन्हें दस सालों से नहीं मिले है इस साल राज अपनी मा की बरसी के लिए घर आते है और यहां बहुत कुछ हो जाता है फिल्म का प्रेमाइस दिल्चस्प है और इसे एंगेजिंग बनाते है फिल्म के खैरेक्टर्स और उनके आपसी रिष्टे बाप बेटे में प्यार है मगर टक्रार भी है दोनों प्रकृती से जुड़े हैं मगर दोनों का समर्पन अलग है फॉरिस्ट ओफिसर देव याने अक्षे अबरोई सैंक्चुरी की सयोगी शंकरा याने पूजा सावन से महबत करते हैं मगर बताते नहीं शंकरा राज से प्यार करती है और वो भी जताती नहीं उसे लगता है कि राज न्यूज रिपोर्टर मीरा याने आशा भट से अट्रैक्टेट है राज को सिर्फ जंगल और जंगल के जानवर से प्यार है रुची है वो हाथियों से बाते करता है और सापों के साथ खेलता है फिल्म का फोकस एन्वायमेंट कॉंजरवेशन है अगर हम हाथी दातों की चीज़े खरीदना बंद करेंगे तो अपने आप इसका व्यापार बंद हो जाएगा फिल्म का फर्स्ट हाफ टेक्निकली और विजिली स्पेल बाइंडिंग है इसमें एक्जोटिक लोकेशन, सिनेमाटोग्रफी के अलावा भरपूर एक्शन और ड्रामा है जो आपके खोश उड़ा देगे प्रॉब्लम फिल्म का सेकेंड हाफ है जहां हीरो विजियो जामवाल, जंगल के दुश्मन अतूल कुलकरणी की तलाश में हमें चार लंबे फाइट सीक्विंस प्रेजेंट करता है कभी जंगल के बीच, कभी भगवान के सामने, कभी पुली स्टेशन के अंदर, कभी लाथी के साथ, कभी तलवार से, कभी हाती पर चड़ कर, तो कभी मोटर बाई के साथ एक के बाद एक स्टन्स चलते रहते हैं एक हद के बाद हम action scenes से तंग आ जाते हैं, मगर विद्यूत जामवाल से नहीं, विद्यूत को martial arts करते देखना अपने आप में एक अनुभव है, घंगोर जंगल के बीच जानवर के साथ shooting करना आसान नहीं है, और इसका श्रेज आता है फिल्म के डिरेक्टर को, supporting cast में मकरंदेश पांडे और अतुल कुलकरणी effective है, साल 1961 में शमी कपूर की फिल्म जंगली रिलीज हुई थी, जिसका जंगल से कोई तालुक नहीं था, साल 1971 में राजिश खन्ना की हाथी मेरे साथी रिलीज हुई, जो इंसान की जानवर से दोस्ती की कहानी थी, साल 2019 की जंगली बेजुबान जानवर की सुरक्षा का पैगाम है, जंगली देखनी चाहिए जबरदस्ट action के लिए और American Director का Indian perspective के लिए, और सबसे बढ़कर विद्यू जामवाल के लिए, जो हर सीन में first rate है, जंगल को बिग रेटिंग्स मिलते है, साड़े की स्टार्स, जिसमें से एक स्टार सिर्फ और सिर्फ विद्यू जामवाल के लिए है,